Kanpur झड़प के बीच जांच तेज होने के साथ ही भाजपा ने मंगलवार को Samajwadi Party पर बड़े आरोप लगाए हैं। Uttar Pradesh के उप मुख्यमंत्री keshav Prasad Maurya ने akhilesh yadav के नेतृत्व वाली सपा पर निशाना साधा और दावा किया कि पार्टी ने हमेशा अपराधियों का समर्थन किया है। Maurya ने Varanasi विस्फोट मामले के फैसले की पृष्ठभूमि में नए आरोप लगाते हुए कहा कि सपा ने अतीत में अपराधियों के खिलाफ दर्ज मामलों को वापस लेने की कोशिश की थी। BJP ने अब akhilesh yadav और उनकी पार्टी पर नए आरोप लगाते हुए कहा है कि सपा अपराधियों के साथ हाथ मिलाती है। Varanasi विस्फोट के फैसले की पृष्ठभूमि में विपक्षी दल पर हमला बोलते हुए keshav Prasad Maurya ने कहा कि akhilesh yadav को जवाब देना चाहिए कि उनकी पार्टी ने आतंकी हमले में दर्ज आपराधिक मामलों को वापस क्यों लिया। गौरतलब है कि पूर्व में भी भाजपा ने ऐसे ही आरोप लगाए हैं। इस बीच भाजपा के शहजाद पूनावाला ने भी सपा के खिलाफ आरोप का समर्थन किया और akhilesh yadav से इसे स्पष्ट करने को कहा। उन्होंने सपा पर निशाना साधते हुए पार्टी को समाज विरोधी बताया और कहा कि वह आतंकवादियों से प्यार करती है। पूनावाला ने ट्वीट किया, Varanasi विस्फोट के आतंकवादियों को क्लीन चिट देना, जिन्हें अब इलाहाबाद हाईकोर्ट द्वारा रोक दिया गया है, या चाहे वह 2008 के अहमदाबाद विस्फोट के दोषी को संरक्षण हो या यूपी एटीएस पर सवाल उठाना, Samajwadi Party ने हमेशा आतंकी प्रेम दिखाया है। क्या अखिलेश जी अब जवाब देंगे? भाजपा नेता और यूपी के मंत्री सिद्धार्थनाथ सिंह भी सपा सरकार पर निशाना साधने के लिए आगे आए। उन्होंने दावा किया कि तत्कालीन सपा सरकार ने 15 लोगों को आतंकवादी आरोपों से मुक्त करने का प्रयास किया था। उन्होंने ट्वीट किया, सपा सरकार 10 साल पहले चाहती थी कि Varanasi 2006 धमाकों में वलीउल्लाह और शमीम सहित 15 विचाराधीन कैदियों को आतंकवादी आरोपों से मुक्त किया जाए और अब अदालत ने उन्हें मौत की सजा दी है। क्या सपा सुप्रीमो बताएंगे कि क्या यह राष्ट्रहित में उनका फैसला था? Varanasi सीरियल बम धमाके के दोषी वलीउल्लाह खान को एक सत्र अदालत ने मौत की सजा सुनाई थी और शहर में धमाकों के 16 साल बाद एक अन्य मामलों में आजीवन कारावास की सजा सुनाई गई थी। 7 मार्च 2006 को संकट मोचन मंदिर और छावनी रेलवे स्टेशन पर हुए विस्फोटों में कम से कम 20 लोग मारे गए थे और 100 से ज्यादा अधिक घायल हुए थे।